Hello everyone, welcome to thestudent. इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जॉब करते समय अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं, चाहे वो रेलवे एग्ज़ाम हो गया या फिर एसएससी का एग्ज़ाम हो गया, तो कैसे हमें अपना प्लानिंग रखना है और उसी के रिगार्डिंग हम इसमें बात करेंगे। सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ यही है, क्योंकि जो जितने भी लोग हैं जो नौकरी कर रहे हैं या फिर हो सकता है प्राइवेट में कर रहे हो या फिर किसी गवर्नमेंट ऑफिस में भी जो अगर वो जॉब कर रहे हैं और वो अपनी जॉब को इम्प्रूव करना चाहते हैं। जैसे क्या होता है कि बहुत से लोग हैं जो रेलवे में भी जॉब कर रहे हैं, लेकिन वो लोग आने वाली वैकेंसी में अपनी पोस्ट को, जैसे कई लोग ग्रुप डी में हैं तो वो लोग ग्रुप सी में आना चाहते हैं और कोई लोग ग्रुप सी में हैं और वो लोग जेई का एग्जाम निकालना चाहते हैं। तो इस तरह के कोई भी एम्प्लॉय है किसी भी फील्ड में अगर जॉब कर रहा है तो वो लोग अपने बिजी शेड्यूल में से कैसे अपने लिए समय निकाले और वो अपनी तैयारी को कैसे जारी रख सकता है, इसके बारे में हम इसमें बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं थोड़ा सा कुछ पॉइंट्स को यहाँ पे बताना चाहता हूँ, क्योंकि अधिकतर कई लोग जो हैं, जो लोग प्राइवेट जॉब में हैं, उन्हीं लोगों को ये समस्या आ रही है, क्योंकि जितने भी लोग अगर गवर्नमेंट जॉब में हैं तो वो लोग एक बार एग्ज़ाम निकाल चुके हैं तो उन्हें पता है, एक आइडिया पता है कि किस तरह से हमें पढ़ाई करनी है, क्या-क्या चीज़ों को छोड़ना है, और वो अपने शेड्यूल में से समय निकाल पाते हैं। उनकी तुलना में जो प्राइवेट जॉब में हैं और वो लोग ज़्यादा समय नहीं निकाल पाते हैं, उनका ऑफिस घर के एकदम पास में नहीं होता है। तो बेसिकली क्या है कि जितने भी जॉब प्रोफाइल के लोग हैं, अगर वो लोग आठ घंटे का जॉब कर रहे हैं और कम से कम उन्हें दो घंटे का टाइम लग जाता है आने और जाने में, उसके बाद से दो घंटे से ज़्यादा का समय उनका लंच में या फिर खाना बनाने में उनका जाता है। और इसके बाद से अगर मैं बात करूं तो आठ से नौ घंटा अगर वो सोने का टाइम निकालते हैं, इससे ज़्यादा भी लोग सोते हैं, ये बहुत मिनिमम टाइम मैं बता रहा हूँ। तो कम से कम आप देख सकते हैं कि बीस घंटे के आसपास में आपका डेली का शेड्यूल एकदम बिजी है और आप इसमें से बहुत मुश्किल से समय निकाल पाएंगे तैयारी करने के लिए। इससे ज़्यादा भी लोगों का समय व्यस्त हो जाता है। लेकिन इसके बाद भी मैं एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि बीस घंटे का भी इतना सोने और खाने जाने ऑफिस का काम लेकर के भी अगर आपके पास इतना ज़्यादा टाइम नहीं बचता है कि आप तैयारी कर पाएँ, लेकिन इस समय में भी अस्सी परसेंट से ज़्यादा लोगों का अगर मैं कहूँ मोबाइल में स्क्रीन टाइम अगर आप देखना कोशिश करेंगे तो कम से कम चार से पाँच घंटे का उनका स्क्रीन टाइम रहता है। वो कहाँ रहता है? ये इसी बीस घंटे में इनका चार से पाँच घंटे का डेली का स्क्रीन टाइम रहता है। इससे ज़्यादा भी हो सकता है। कई लोगों के मोबाइलों का अगर मैं कहूँ डेली का स्क्रीन टाइम छः घंटे प्लस भी देखने को आपको मिल सकता है। तो ये आखिर समय कहाँ से आ रहा है? ये इसी बीस घंटे के समय में से आप निकाल रहे हैं या फिर इसी चौबीस घंटे के समय में हो सकता है आठ घंटे जिस समय ऑफिस में हो और वैसा वर्क शेड्यूल आपका है, बिल्कुल भी आप टाइम नहीं निकाल पाते उस आठ घंटे में, तो उसके अलावा जो बचे हुए टाइम हैं उसमें से आप मोबाइल स्क्रीन पे टाइम निकालते हैं और यही टाइम को आपको यूटिलाइज करना है अपनी तैयारी में। तो हम इसमें अब बेसिकली बात करेंगे। ये मोटी मोटा आपका आइडिया हो गया, हो सकता है इससे अलग भी कई की परिस्थितियाँ हो सकती हैं। तो अब आगे बात करते हैं कि कैसे हम लोग को अपनी तैयारी इस बिजी शेड्यूल में रखनी है। सबसे पहले मैं यही कहूँगा कि अगर आप कुछ भी काम कर रहे होंगे, अपने भी बिजी शेड्यूल जितना भी आप टाइम देते हैं जॉब में, उसमें से आपको कम से कम डेली दो घंटे निकालना है। अब दो घंटे मैं कह रहा हूँ, बहुत से लोगों के पास दो घंटे भी निकालने का समय नहीं होता है, क्योंकि देखिए अगर आप सोशल पर्सन हैं तो बहुत सी जिम्मेदारियाँ आपके ऊपर रहती हैं, तो दो घंटे भी निकाल पाना बहुत से लोगों के लिए मुश्किल होता है। लेकिन अगर आपको एग्जाम की तैयारी करनी है या फिर कोई भी एग्जाम अगर आपको निकालना है, रेलवे का एग्जाम हो गया, एलपी का एग्जाम हो गया, तो आपको समय तो निकालना पड़ेगा। बिना समय निकाले आपकी प्रिपरेशन तो नहीं हो पाएगी। तो इसके लिए अगर आप कोई कुछ भी अगर कमेंट सेक्शन में मुझे कहता है कि सर मुझे उतना भी नहीं निकल पाता ऐसा, फिर तो वो आपकी समस्या है। बिना आपके मतलब कोई भी सेक्रीफाइस किए ही आपका सिलेक्शन नहीं होगा। एकदम आसानी से बैठे बैठे सिलेक्शन हो जाए तो सभी लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा। तो आपको कम से कम दो घंटे डेली तो आपको अपने बिजी शेड्यूल में से निकालना ही निकालना है। और ये दो घंटे मैं कह रहा हूँ आपको ऑफलाइन, मतलब आपको बैठ करके पढ़ाई करने के लिए मैं बात कर रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि आप चल रहे हैं और उस समय भी पढ़ रहे हैं या फिर कोई वीडियो देख रहे हैं तो उसको भी उसी में कंटिन्यू उसमें भी उसको ऐड कर लेंगे, तो वो चीज़ें मैं इसमें ऐड नहीं कर रहा हूँ। दो घंटे आपको प्रॉपर एकदम बैठ करके अच्छे से पढ़ना है, चाहे लेक्चर देख के आप पढ़ रहे हो या फिर कोई बुक से आप पढ़ रहे हो। दो घंटे आपको निकालना है निकालना है। तीसरी बात क्या है कि आपको अपने सोशल मीडिया का यूज कैसे करना है, क्योंकि ये आपकी तैयारी को बेहतर बनाएगा। और ये इस पर आप ज़्यादा समय भी दे रहे हैं, क्योंकि चार से पाँच घंटे मिनिमम आप मोबाइल पे दे रहे हैं, तो आप सोशल मीडिया का समय दे रहे हैं, तो उसमें कैसे आप इसका यूज करेंगे जिससे आपकी तैयारी बेहतर होगी। कम से कम अगर आप इंस्टाग्राम यूज कर रहे हैं या फिर मान लीजिए फेसबुक यूज कर रहे हैं, जनरली ज़्यादा लोग का टाइम इसी में जाता है, तो इंस्टाग्राम, फेसबुक या फिर व्हाट्सएप में जाता है। तो व्हाट्सएप में अगर आप चैटिंग में टाइम वेस्ट कर रहे हैं तो ये आपका टोटल वेस्ट है। तो आप अपना इसी चार पाँच घंटे में से ही टाइम वेस्ट कर रहे हैं, तो ये आपके लिए फ़ायदेमंद तो नहीं है। इंस्टाग्राम पे आपको कुछ पेजेस हैं जो आपके एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं, उसको आपको फॉलो करके रखना है। जैसे आप, मैं, आपको मैं कहूँ यूनाइटेड नेशन के पेज हो गए, पीएमओ इंडिया का आपको पेज हो गया, या फिर बीबीसी हिंदी का पेज हो गया। अब कई लोग बीबीसी को लाइक नहीं करते हैं, उनका अपना पर्सनल कारण है, मैं इस पर इसमें बात नहीं करूँगा क्योंकि मैं जानता हूँ वो क्यों लाइक नहीं करते हैं। लेकिन ये एक जेन्युइन पेज है और बीबीसी को जो फॉलो करता है उसे एक करेक्ट न्यूज़ मिलती है, इतना मैं ज़रूर कहना चाहूँगा। उसके बाद से नोबेल प्राइज़ पेज है, इसको आपको फॉलो करके रखना है, इससे आपको फ़ायदा होता है। और अगर मैं कहूँ किसी स्टेट का या फिर किसी सीएम का, जितने भी मुख्यमंत्री हैं अगर उनका भी अगर पेज है तो उसको फॉलो करके रखिए। आपको ये इससे फ़ायदा क्या होता है कि अगर कोई भी स्कीम उस स्टेट में या फिर राज्य में निकलती है तो उसका वो लोग पोस्टर या फिर वो लोग अपना एडवर्टाइजमेंट करते हैं बिल्कुल। और इस गवर्नमेंट में बहुत ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट पे पैसे खर्च होते हैं, तो आपको वहीं से चीज़ें देखने को मिल जाएंगी और आपका करंट अफेयर वहाँ से तैयार होगा और बेसिक आइडिया आपको मिलेगा। तो ये चीज़ हो गया, आपको सोशल मीडिया का यूज़ करना है। और शॉर्ट्स पे आप अपना टाइम वेस्ट करना बंद करिए। शॉर्ट्स इन द सेंस मतलब अगर कोई इन्फॉर्मेटिव शॉर्ट्स देख रहे हैं तो चलिए समझ में आता है, लेकिन अगर आप एंटरटेनमेंट वाले शॉर्ट्स पे ज़्यादा टाइम वेस्ट करेंगे तो शॉर्ट्स वही बार बार आपको सजेस्ट में भी आएंगे और आपका कब एक से दो घंटा बीत जाएगा आपको बिल्कुल भी आइडिया नहीं लगेगा। तो शॉर्ट्स और रील्स पे अपना समय वेस्ट करना बंद करिए, तभी आपकी तैयारी हो पाएगी। नहीं तो अगर आप चाहते हैं इन सब के साथ जुड़े रहने के साथ भी अगर आपकी तैयारी बेहतर हो तो मुश्किल है, मेरे लिए कहना तो ये मुश्किल है। इसके बाद से अगर आप यूट्यूब यूज करते हैं, जनरली मैं देख रहा हूँ आजकल लॉन्ग वीडियो देखना बहुत सारे लोग पसंद नहीं कर रहे हैं, तो यूट्यूब पे आप कोशिश करिए लॉन्ग वीडियो देखने का। लॉन्ग वीडियो में अगर आप मैथ्स की तैयारी करना चाहते हैं तो कम से कम आपके पास मैथ्स से रिलेटेड कम से कम दो चैनल आप प्रॉपर सब्सक्राइब करके रखना है आपको। और जनरल साइंस से रिलेटेड जो भी आपको अच्छा लगे, जनरल साइंस से रिलेटेड दो चैनल आपके पास होना चाहिए। हर एक सब्जेक्ट से, रीजनिंग हो गया, इंजीनियरिंग ड्राइंग हो गया, ठीक है, तो इससे दो दो चैनल कोई भी दो से तीन, इससे ज़्यादा भी आप सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, जो भी आपका जो भी कंटेंट जिनके भी आपके पसंद आते हैं। तो ज़्यादा चैनल बहुत ज़्यादा आपको सब्सक्राइब करके नहीं रखने हैं, कोशिश वही करना है कि जहाँ से आपको इन्फॉर्मेशन सटीक करेक्ट मिल रही हो। अगर वो बार बार फेक न्यूज़ टाइप के इस तरह के व्यूज़ के लिए वीडियोज़ बनाते हैं तो मैं कहूँगा उससे आप उसको आप अवॉइड करिए। अगर आप नहीं अवॉइड करेंगे तो आपका दिन का हो सकता है कि आधा घंटा टाइम वो लोग इस तरह की न्यूज़ में आपका टाइम वेस्ट करते हैं। तो वो आपके ऊपर है, आप किसको फॉलो करते हैं। अगर इतनी जानकारी तो आपको रहती है कि किस वीडियो से मेरा फ़ायदा हो रहा है, किससे मेरा नुकसान हो रहा है। नेक्स्ट है, अगर मैं कहूँ करंट अफेयर्स को लेकर के, करंट अफेयर्स आपको मंथली मैगजीन खरीद करके रखना ही रखना है। मैं उन लोगों के लिए बात कर रहा हूँ जो लोग जॉब कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है उन्हें मनी प्रॉब्लम तो अभी कम से कम तैयारी के लिए तो मनी प्रॉब्लम उनको नहीं हो रही है प्रॉब्लम, तो पैसे तो आपको खर्च करने ही करने हैं। तो करंट अफेयर की मैगजीन पर मंथ का आपको रखना ही रखना है। अगर आप ऑफिस में आपको टाइम मिल जाता है पढ़ने का तो आप वहाँ पे ले जा करके उसमें से पढ़ सकते हैं। एक मंथ का मैगजीन एक ही बार, मतलब एक महीने में पढ़ना है एक मैगजीन को, तो इतना तो आप कर ही सकते हैं। आपके पास एक पेज का दो पेज का नोट्स होगा, बनाना पड़ेगा आपको। और उसके बाद से मैथ्स की बुक आपके पास प्रैक्टिस की होनी चाहिए। ज़्यादातर कोशिश करना है आपको कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से रिलेटेड आपका बुक हो, जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो। अगर आप डेली मैथ्स से 20 क्वेश्चन भी अगर आप सॉल्व करते हैं, जो मैंने कहा है दो घंटे आपको निकालना है, 20 क्वेश्चन भी अगर आप सॉल्व करते हैं तो हो सकता है कि आप एक हफ्ते में एक चैप्टर तो आसानी से कंप्लीट कर ले जाएंगे। 20 क्वेश्चन सिर्फ आपको करने हैं, 20 से ज़्यादा भी आप चाहें तो अगर आपने आज 20 नहीं किया है तो कल आप उसको 40 कर सकते हैं, 30 भी कर सकते हैं, क्योंकि आपका डेली का शेड्यूल इतना अच्छा से नहीं हो पाएगा कि आप डेली अपने टारगेट को पूरा कर पाएँ। उसके बाद से मैं कहूँगा कि जनरल साइंस से रिलेटेड साइंस में आप डेली एक बुक आपको रखना है कि जो उस एग्ज़ाम से रिलेटेड हो और सिर्फ साइंस के उसमें क्वेश्चन हो। तो अगर आप 50 क्वेश्चन भी डेली सिर्फ उस उससे रीड करते हैं और एक टॉपिक्स को आप एक टॉपिक को आप यूट्यूब पे देखिए, एक टॉपिक कोई साइंस का कोई एक टॉपिक हो आप यूट्यूब पे सर्च करिए, उससे रिलेटेड नोट्स बनाइएगा। ज़्यादा से ज़्यादा आप एक पेज से ज़्यादा नोट्स मत बनाइएगा। अगर वो टॉपिक यूट्यूब पे तीस मिनट, चालीस मिनट का हो तो आप रास्ते में भी उसे चाहें तो देख सकते हैं। और कहीं भी आपको फ्री टाइम मिल रहा है तो आप उसके लेक्चर देख लीजिए। और तुरंत आप नोट्स नहीं बना पा रहे हैं तो उसके स्क्रीनशॉट वहाँ पर लेकर के आप जब घर पे आइए तो उन स्क्रीनशॉट से एक बार नोट्स बना लीजिए। यही टाइम को आप यूज करके आप अपनी तैयारी को कर पाएंगे। नहीं तो इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि अगर आपके पास पॉसिबिलिटी है कि आप तीन महीने चार महीने उस जॉब से क्विट करके या फिर छुट्टी ले करके प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं। लेकिन अभी मैं नहीं कहूँगा कि अगर देखिए किसी एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन अगर नहीं आया हुआ है तो मैं पहले से नहीं कहूँगा कि आप लोगों को जॉब क्विट करना चाहिए या फिर जॉब से छुट्टी लेनी चाहिए। जब कम से कम नोटिफिकेशन आ जाए, एग्ज़ाम की डेट कंफर्म हो जाए कि नियर अबाउट उसके आसपास में हो जाएगा, तब आप अगर चाहते हैं कि दो महीने तीन महीने का लीव लेना तो आप ले करके और अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं। लेकिन कैसे बेहतर होगी? जब आप कम से कम इससे फिफ्टी परसेंट के आसपास का सिलेबस कंप्लीट, सिर्फ आधा ही अगर आप कंप्लीट किए रहेंगे तब भी लास्ट टाइम पे आप एक से दो महीने में बाकी की तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। लेकिन आप मिनिमम टारगेट को भी अगर आप नहीं पूरा करेंगे तो नहीं हो पाएगा। ठीक है, इतना जितना मैंने कहा है अगर आप एक महीने तक इसे फॉलो करते हैं तो आपकी तैयारी ज़रूर इम्प्रूव होगी। और इम्प्रूव जब होती है तैयारी तो आपको मन करने में, तैयारी करने में मन भी लगता है। तो इतना आप करिए, जॉब करते हुए आपकी तैयारी बेहतर हो जाएगी। अगर आपसे नहीं हो पा रहा है तो फिर उसका कोई ऑप्शन नहीं है। आप रील्स, शॉर्ट्स और ये सब सोशल लाइफ को आप थोड़ा सा सेक्रीफाइस नहीं कर पाएंगे तो तैयारी करना थोड़ा सा मुश्किल है और किसी के लिए भी मुश्किल है। और जॉब लेना इतना आसान नहीं रहा है, धीरे धीरे कट ऑफ जो है हमेशा हर एक एग्जाम का बढ़ता ही रह रहा है, तो आपको तैयारी पहले से बेहतर ही करनी होगी। और कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बुक से रिलेटेड भी वीडियो बना दिया गया है, जॉब प्रोफाइल से रिलेटेड वीडियो बना दिया गया है ALP के, तो सारा वीडियोस बनाया गया है। तो आप एक बार प्लेलिस्ट में जाएंगे तभी आपको वीडियो देखने को मिलेगा। अगर आप हमेशा कमेंट सेक्शन में पूछते रहेंगे तो फिर रोज़ मैं एक ही टॉपिक की वीडियो नहीं बना पाऊँगा। और बाकी लोग जो लोग हैं जो रेगुलर हैं तो वो लोग तो देखते ही देखते हैं। तो, तो प्लीज़ आप लोग एक बार प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ पे जितने भी वीडियो पड़े हैं जो आपके काम की वीडियो है सिर्फ उन्हीं को देखिए, बाकी आप सारे वीडियो को आप स्किप कर सकते हैं। Thank you, all the best.